अगर आपका भी है बजट सवा करोड के आसपास और आप भी चाह रहे हैं डबल कार पार्किंग वाला घर फुल फरनिश लग्जरी वाला जैपूर शहर में वैशाली नगर के आसपास में सिर्सी रूड पर तो आज मैं आपको टूर कराने वाला हूँ ऐसा ही प्रोजेक्ट फ्रन आज़ईविशन एक आप देख लीजी बहुत ही सुंदर प्यारा स्ट इसंडर भर कंध्र मिल येफ साथ में आप देख सकते हैं आयरन का सुन्दर डिजाइनर वर्क आपको मिलने वाला है और फ्रन टेलिवेशन में जो बालकोनी का स्पेस से आप देख सकते हैं बहुत ही स्पेशियस बालकोनी आपको मिलने वाले है यहां हम तोटल दो विलाज डिजाइन करके दे रहे हैं वैस्ट फिसिंग आपकी प्रॉपर्टी और वास्तु फैंडली आपका यह प्रोजेक्ट रहेगा में डोर की आप डिजाइन देख सकते हैं बहुत ही सुंदर पारा डिजाइनर दोर यहां आपको दिया हुआ है और थ्री फोल्डिंग आपका इक गेट रहेगा जिसमें आप आराम से बड़ी से बड़ी गाड़ी इजली पार्क कर सकते हैं और साथ में आपको में डोर पर अब जैसे आप प्रॉपर्टी में अंदर मूव करते हैं अब आप देखे इसका पार्किंग स्पेस काफी अच्छा पार्किंग स्पेस ही आपको मिलने वाला है बड़ी गाड़ी दो आप अपने विला में इजली पार्क कर सकते हैं एक छोटी गाड़ी पार्क करनी है तो आपको देखने को मिलेगा सिसीडूइट केमरा हमें आपको लगा के दे रहे हैं और प्रॉपर वेंटिलेशन बना रहे हैं आपके किचन और ड्राइंग वाले एरिये में इसलिए हमें आपको दे रहे हैं फुल हाइट तक ग्लास विंडोर सेफटी को धान में अपको मिलने व अब देखने को मिलेगा तो आएगे दोस्तों जैसे आप प्रॉपर्टी माइं मूव करते हैं स्टाइंग में मिल जाता है आपको इस्पेशियस ड्राइंग एरिया जहां पर आपको मिल जाता है 5-setter का सोफा बीच में मिल जाती है संटर टेबल खूब सुड़त डिजाइन जाता है आपको मिलने वाला है जैसे आप आगे मूव करते हैं यह आजाता है आपका इस्पेशियस डाइनिंग कम लेविंग अरिया सबसे पहले आप फोकस किजिए इसकी में वाल पर आप देख सकते हैं कितना संदर और प्रीमिम कॉलिटी का लग्जरी वर्क आपको मिलने आप सकते हैं आपको लगा के दिए आ रही है और यहां पर एक आपको अच्छी भी लगा की दिए जा रहे है अगर आप चाहें तो वहां पर आपको फॉर सीटर का सोफा असानी से लगा सकते हैं और यहां पर बीच में आप अपनी 6-sitter की डाइनिंग टेबल आसानी से प्ल प्रॉपेटी में देखने को मिलेगा, मूव करते हैं आगे किचन की तरफ, हर घर की जान होती है किचन, अगर किचन प्रॉपर बनी भी फुल वेंटिलेशन है, तो आपके घर का जो वास्तु है, लगबग 80 से 90 परसंट वास्तु ऐसे ही कतम हो जाता है, वेंटिलेशन के वेंटिलेशन के लिए संदर पर टैल परा फोसिलिंग वर्क tek को मिलने वाला, अपर कैबिशन दोनों आपको मिलने वाला है, यह सकते हैं यह आपका सौट्फ क्लोजर है की आपकी किचन रहेगी, और जो अभी लेटेस्ट टेक्न पोला को सिंग है को हम यह जा यूज्च के आप दे सकते हैं ग्रिनाइट टाइल्स का सुंदर प्यारा वर्क आपको मिलने वाला है काफी स्पेशेस आपकी प्रॉपर्टी है एक सो आठ गिज में बनी हुए आपकी प्रॉपर्टी है डाइमेंशन की बात करूँ तो पंद्रावाई प्यारा इसका डाइमेंशन रहने व फुल हाइट का वॉड़न का वॉड़ बैड हम यह आपको दे रहे हैं और साथ में यहां पर आप आपनी चाहें तो फैमिली फोटो भी बैक ग्राउंड में लगा सकते हैं और बॉडन का बहुत ही सुंदर परावर्क को मिलने वाला है साथ में आपको यहां पर मिल जाती है हम आपको यहां दे रहे हैं पीछे बैक्यारी स्पेस देवा तो प्रॉपर साइड बैक चोड़ के बनी हुई आपकी प्रॉपर्टी है यहां पर आपको एक गेट दिया हुए जो कि अटैच रहेगा बाथरूम से 15 बाई 65 एक सो आठ गच की प्रॉपर्टी रेट मात्र एक प्रॉपर्टी का मैं आपको टूर करवा रहा हूं फुली फणिश और सेमी फणिश दोनों तरह के आप्शन से आज की तारीक में कल का कुछ कह नहीं सकते चलते हैं फर्स फ्लोर पे फर्स फ्लोर पर यहां आप दे सकते हैं स्टेर्स में गेड़नाइट और टाइल्स का वर यहां पर सुन्दर सुन्दर शेर्स आपको लगा के दी जा दिये और यहां पर भी आप दे सकते हैं बुडन का बहुत प्यारा सुन्दर वर्क आपको मिलने वाला है और साथ में आप फोर सेलिंग देख सकते हैं आईए मूब करते हैं सेकिंड बैडरूम की तरफ यह सकते हैं कुल्टिंग का फुल हैड का वुडन का वाल बैड आपको मिलने वाला बॉक्स आपका बैड रहेगा ज़स सामने मिल जाता आपको टीवी कैबिनेट पैनल फोर सेलिंग देख सकते हैं और रूम से अटेच आप बाथरूम की साइज टाइल का गलर और अंदर का वर लाइए है सहरा के फिटिंग हम आपको दे रहे हैं फोर सेलिंग वर के पर भी आप देख सकते हैं आगे मूव करते हैं मास्टर बैड डूम की तरफ अब मास्टर बैड डूम में तो साइज और इंटिरियर और कलर कॉम्बिनेशन सब मास्टर ही होना अच्छी है अब देख सकते हैं यकिन आपको यकिन होगा एक सो आठ गज में इस तरह का स्पेशिस मास्टर बैडूम भी निकल सकता है बहुत ही अच्छा स्पेशिस है बैड बॉक्स बैड लगने के बाद में वाट ड्रॉप लगने के बाद में टीवी कैबनेट पैनल की इतनी बड़ी डिज तो हमने निकालके दिया आंको जहाँ पर अपना बावनीलींची को ढलास लग और काफी स्पेश्टेश के इस वाड़ां आपने में यहां व्यद्रीकाना चाहते उसे लागा सकते है और अगर में पर सब्सक्र घृष्ध को करू तो लगग एक सिंगल मिलती है हम यह आपको दो side drawer दे रहे हैं दो इधर मिल रही है और यहां पे अब आप डिजाइन देखिए यहां पर अपने full size की family photo आसानी से यहां पर लगवा सकते हैं और अभी जो latest design चल रहा है wallpaper का वो वरक हम ने यहां पर कर आब के दे रहे हैं आपको और wooden का सुंदर प्यारा मिलने वाली है फ्रंट साइड की बालकोनी की बात करूं तो यह दे सकते हैं फ्रंट साइड की बालकोनी काफी स्पेशिस रहने वाली है और यहां पर आप दे सकते हैं बुलन का बहुत ही सुंदर के वर्क आपको मिलने वाला है खुब सुरत शेल्डे लाइट्स यह आपको ल आपके दे रहें, आप देख सकते हैं, इतना प्यारा सुंधर जूमर यहां आपको मिलने वाला है, और जो टैरिस है आपकी डौपार्ट में रहेगी, एक आपकी बैक टैरिस रहेगी, और एक रहेगी फ्रॉंट साइड की टैरिस, दोनों को आप अपके टैरिस गार्डन में, यहां पर आप दे सकते हैं, यहां पर भी काफी अच्छा स्पेस दिया हुआ है, और एक बर मैं आपको इसके आसपास की लोकेशन दिखाना चाहूंगा, यहां बैक टरीस से, यह सामने जो आप पीछे बिल्डिंग देख रहे हैं, यह मेन वैशाली नगर की बिल्डिंग से है यह सामने बिल्डिंग देख सकते हैं, यह मेन वैशाली नगरला एरिया है, तो सिर्सी रोड से वाकिंग डिशन पर आपकी प्रॉपर्टी रहने वाली है, अब बात करता हूं आसपास की कनेक्टिविटी की, तो डी मार्ट जो भी लेटिस यहां पर आने वाला है, मेन सिर् आँए हैं, आएए चलते हैं फ्रंट साइड की टर्ष की तरफ , यह रहीगी दोस्तों फ्रंट साइड की टर्ष यहां पर आप देख सब्सक्राइब तो एक व्रोड राख रुपर में आगर आप विजेट करना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर दियो निमबर पर कॉल कर सकते है वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को जब लोगों से शेर करें जान्यवाद